Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class ninth ICSE M.L Aggarwal exercise 12 के क्वेश्चन नंबर 23 से आपको बताएंगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है in the adjoining figure the diagonal AC and BD of a quadrilateral ABCD intersect at O at right angles. Prove that AB square plus CD square is equal to AD square plus BC square. Okay बेटा, देखिए स्टूडेंट, इस एक्सरसाइज के जो लास्ट के क्वेश्चन है वो one of the most important question है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको थोड़ा ध्यान से समझेंगे और बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है सारे, ठीक है। चलिए सोल्यूशन देखो, सबसे पहले हम इसमें क्या लेंगे, सबसे पहले हम लेंगे ट्रायंगल ए ओ बी। कौन सा ट्रायंगल लेंगे? इन ट्रायंगल ए ओ बी क्या अप्लाई करेंगे? बाय पीटी। पीटी का मतलब पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है कई बार बता चुका हूं। हाइपोटेनस का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अगला काम क्या है, ट्रायंगल ए ओ बी में हाइपोटेनस, बेस और परपेंडिकुलर को पहचानना। ए ओ बी आपका ये वाला ट्रायंगल है, यहाँ पे 90 डिग्री बना लीजिए, 90 डिग्री। 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड यानी कि ए बी, ये आपका हाइपोटेनस हो जाएगा, ठीक है। बेस आपका ओ ए हो जाएगा और परपेंडिकुलर आपका ओ बी हो जाएगा। क्लियर है बेटा अच्छे से? इसके बाद समझिएगा, ठीक है। उसके बाद हम लेंगे अपना ट्रायंगल डी ओ सी। क्या लेंगे? In triangle D O C by P T. क्या लेंगे? By P T. क्लियर है बेटा अच्छे से? इसके बाद समझिएगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर इज इक्वल टू लिख सकते हैं हम बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। डीओसी ट्रायंगल में यानी ये आपका 90 डिग्री होगा, ये सब क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, मैं अपनी मर्जी से नहीं लिख रहा हूँ। 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड यानी कि सी डी आपका क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस हो जाएगा, बेस आपका ओसी हो जाएगा, परपेंडिकुलर आपका ओडी हो जाएगा। परपेंडिकुलर और बेस को अगर आपस में आप इंटरचेंज भी करते तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है बेटा अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बताओ। ओके, ये हो गई आपकी क्वेश्चन नंबर 1, ये हो गई आपकी क्वेश्चन नंबर 2। क्लियर है? दोनों को ऐड कर देंगे, add equation 1 and 2। Add करने में क्या मिलेगा ज़रा देखिए, ए बी स्क्वायर में आप सी डी स्क्वायर जोड़ेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में जोड़ेंगे, A B square plus C D square Is equal to. Clear है बेटा? अच्छे से अब समझिएगा। ओ ए स्क्वायर को ओ डी स्क्वायर के साथ जोड़ेंगे, ऐसा क्यों जोड़ने भी देखिएगा। ओ ए स्क्वायर को ओ डी स्क्वायर के साथ जोड़ेंगे, ये एक ब्रैकेट में रहेगा, प्लस ओ बी स्क्वायर को ओ सी स्क्वायर के साथ जोड़ेंगे। अभी ऐसा क्यों कर रहे हैं आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इसको इक्वेशन थ्री मान लीजिए। क्लियर है? चलिए अब हम दो अलग ट्रायंगल की तरफ चलते हैं। कौन कौन से ट्रायंगल? ट्रायंगल ए ओ डी और ट्रायंगल बी ओ सी की तरफ। इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके देखते हैं क्या हमको मिलता है। In triangle A O D by P T, P T का मतलब पाइथागोरस थ्योरम। देखिए क्या मिलेगा, हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। ए ओ डी ट्रायंगल में हाइपोटेनस क्या होगा, ये भी आपका 90 डिग्री है, 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड यानी कि ए डी, तो ये हो जाएगा ए डी का square is equal to base कितना है आपका ओ ए है, तो ये हो जाएगा ओ ए का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर कितना है ओ डी है, तो ये हो जाएगा ओ डी का स्क्वायर। क्लियर है? उस तरीके से हम लेंगे ट्रायंगल बी ओ सी और यहाँ पर भी अप्लाई कर देंगे पी टी। पी टी का मतलब पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है? हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हाइपोटेनस क्या है यहाँ पे बी सी है, तो ये हो जाएगा बी सी का square is equal to base आपका है ओ बी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर आपका ओ सी। ठीक है, अब देखिएगा, समझिएगा बेटा, O A square plus O D square, इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे देखिए O A square plus O D square, इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, ए डी स्क्वायर। तो इस ए डी स्क्वायर को उठा के यहाँ पुट कर देंगे। उसी तरीके से O B square plus O C square, इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, बी सी स्क्वायर, इस बी सी स्क्वायर को उठाकर यहाँ पुट कर देंगे। ठीक है ना। चलो इसको आप फोर लिख दो, इसको फाइव लिख दो, तो ये हो जाएगा A B square plus C D square, O A square plus O D square की जगह क्या लिखेंगे, ए डी का square plus O B square plus O C square की जगह क्या लिखेंगे, बी सी का स्क्वायर। और इसका रीज़न क्या देंगे, इसका रीज़न देंगे from equation four and five. Equation four और फाइव की हेल्प से हमने ये चीज़ कंक्लूड कर ली और हमको यही चीज़ क्वेश्चन में प्रूव भी करनी थी। तो देख सकते हैं कितना आसान था। ठीक है, देखने में बस टफ लगेगा, रहेंगी चीज़ें आसान। ठीक है, चलो इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समझना थोड़ा सा।
देखो बेटा इसमें थोड़ा सा थोड़ा सा बेटा ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है ये तो। देखो सोल्यूशन, सोल्यूशन सबसे पहले यहाँ पे दो राइट एंगल ट्रायंगल है, ए बी सी और ए डी सी। हम ये दोनों ट्रायंगल लेंगे, इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे, इक्वेशन लिखेंगे, देखिए हमें क्या मिलता है। In triangle A B C और यहाँ पे लिखेंगे in triangle A D C, इसमें, इसमें भी पी टी लगाएँगे यानी पाइथागोरस थ्योरम लगाएँगे, और इस ट्रायंगल में भी पी टी लगाएँगे यानी पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे। A B C triangle, A B C triangle में दोनों का स्टेटमेंट तो सेम रहेगा, हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। यहाँ पर भी सेम स्टेटमेंट रहेगा, हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का square. A B C triangle, A B C triangle में हाइपोटेनस क्या होगा, 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड यानी कि ए सी, तो हो जाएगा ए सी का square is equal to base क्या होगा आपका, बी सी होगा, बी सी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर क्या होगा, ए बी होगा, ए बी का स्क्वायर। क्लियर है? वही सेम चीज़ यहाँ पे ए डी सी ट्रायंगल में, ए डी सी ट्रायंगल में हाइपोटेनस क्या होगा, यहाँ पे 90 डिग्री ये है तो इसके अपोजिट वाली साइड यानी कि ये ए सी, यानी दोनों में हाइपोटेनस क्या है, सेम है। बेस क्या होगा, ए डी होगा का स्क्वायर, परपेंडिकुलर क्या होगा, डी सी होगा। ठीक है, ये आपकी इक्वेशन 1, ये आपकी इक्वेशन 2, दोनों को ऐड कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे क्या मिलेगा देखिए, add equation 1 and 2, what we will get, A C square में ए सी स्क्वायर जुड़ जाएगा तो हो जाएगा टू ए सी स्क्वायर। ठीक है, अब इन चारों चीज़ को एक साथ लिख दीजिए, B C square plus A B square plus A D square और plus D C square. Clear है? बी सी स्क्वायर को आप राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट कर दीजिए तो ये हो जाएगा two A C square minus B C square is equal to A B square plus A D square plus D C square. और कुछ यही चीज़ आपको क्वेश्चन में प्रूफ भी करनी थी, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आप लिखोगे प्रूफ्ड, ये हम ये चीज़ हमने क्या कर दी बेटा, प्रूफ कर दिया है। क्लियर है? चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या कह रहा है। ठीक है, देखो कह रहा है in a triangle A B C angle, sorry in a triangle A B C angle A आपका 90 डिग्री दिया है, सी ए और ए बी बराबर है, सी ए और ए बी की वैल्यू लेंथ सेम है, ऐसा क्वेश्चन में दिया है। और कह रहा है D is a point on A B produced, और डी कोई पॉइंट है जब हमने ए बी को प्रोड्यूस किया, यानी ए बी को अगर बढ़ाएँगे तो उसके उस पर कोई डी पॉइंट आगे आ जाएगा। कह रहा है prove that D C square minus B D square is equal to two A B into A D. अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और ऐसे भी आपके इल्म के लिए भी, ठीक है, आपके नॉलेज के लिए भी। सोल्यूशन समझना बेटा, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। सबसे पहले लेंगे हम ट्रायंगल ए डी सी। कौन सा ट्रायंगल लेंगे? In triangle A D C क्या अप्लाई करेंगे? By P T, by P T, ठीक है। क्या लिख सकते हैं? हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का square. A D C, A D C triangle में हाइपोटेनस क्या है आपका? सी डी है, तो ये हो जाएगा सी डी का स्क्वायर। बेस आपका क्या है? ए डी है, तो ये हो जाएगा ए डी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर क्या है? ए सी है, तो ये हो जाएगा ए सी का स्क्वायर। क्लियर है? C D square is equal to A D को आप क्या लिख सकते हो? A B plus B D लिख सकते हो, तो लिख देंगे A B plus B D का होल स्क्वायर, ठीक है। समझ में आया बेटा? अच्छा, इसके बाद समझना प्लस ए सी का स्क्वायर, तो हो जाएगा C D square is equal to A B plus B D का होल स्क्वायर। इस आइडेंटिटी को हम, यानी इस ब्रैकेट को हम, सॉरी, इस ब्रैकेट को हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी से ओपन कर सकते हैं। ए की जगह पर आपका ए बी है, बी की जगह पर बी डी है, तो फॉर्मूला क्या होता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर का? ए स्क्वायर यानी ए बी का स्क्वायर प्लस बी डी का square plus two into A B into B D और plus A C square. Clear है? समझ में आया अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? बात है तो बताओ। ओके बेटा, अच्छे से। अच्छा, अब इसके बाद समझना, इस बी डी स्क्वायर को उठा के आप इस साइड शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा C D square minus B D square, ठीक है, इज इक्वल टू, आप समझना अच्छे से, ठीक है, समझते चलो बेटा, बहुत आसान है, ठीक है। ए बी स्क्वायर की जगह ए बी स्क्वायर ही रख देंगे आप, ठीक है ना, plus two into A B into B D और प्लस ए सी स्क्वायर की जगह क्या आप ए बी स्क्वायर रख सकते हैं? सर क्यों ऐसा क्यों करेंगे? क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि ए सी और बी डी आपस में क्या दिए हैं? बराबर दिए हैं। ए सी कहो चाहे सी ए कहो, बात तो सेम है, ठीक है ना, ये तो समझते हो। चाहे भैया मैं ए सी कहूँ चाहे सी ए कहूँ, बात तो मैं इसी लाइन की कर रहा हूँ ना। अच्छा, तो ए सी और ए बी बराबर है, तो ए सी स्क्वायर की जगह हम ए बी स्क्वायर भी रख सकते हैं, ठीक है ना। कर लीजिए, अब आ जाएगा आपका, जाएगा C D square minus B D square is equal to A B square plus A B square हो जाएगा टू ए बी स्क्वायर, ठीक है, plus two into A B into ये क्या हो जाएगा बी डी।
अब देखिए दोनों में कॉमन क्या है, ये वाले टर्म में और ये वाले टर्म में कॉमन क्या है, टू ए बी कॉमन दिख रहा है आपको, बहुत अच्छे। ये हो जाएगा two A B, two A B square में से टू ए बी बाहर निकालेंगे, बचेगा A B plus two A B और बी डी में से टू ए बी बाहर निकालेंगे, बचेगा बी डी, ठीक है ना। इसको आप C D square minus B D square as it is लिख देंगे, ठीक है। A B plus B D, A B plus B D आपको क्या मिलेगा, ए डी मिलेगा ना, यहाँ पर ए डी पुट कर देंगे तो हो जाएगा सी डी का स्क्वायर माइनस बी डी का square is equal to two A B. Two A B और ब्रैकेट के बीच में कोई सा साइन नहीं, तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, इंटू ही तो होगा ना, ये तो बहुत बेसिक सी बात है। A B plus B D, A B plus B D क्या हो जाएगा आपका, ए डी मिल जाएगा। प्रूव हो गया बेटा, क्लियर है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बताओ। देख सकते हो आसानी के साथ प्रूफ हो गया है। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, और ये मेरे ख्याल से लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, ठीक है, आसान क्वेश्चन है, देख लो। कह रहा है in isosceles triangle A B C, कौन सा ट्राइंगल, ए बी सी, यानी आपका ए बी सी, ये आपका आइसोसेलेस से मतलब ए बी और ए सी बराबर होंगे, पहले से बता दे रहा हूँ, ठीक है। कह रहा है D is a point on B C produced, और जब हमने बी सी को मिलाया तो डी आपका आगे एक पॉइंट मिलेगा। कह रहा है prove that A D square is equal to A C square plus B D into C D. बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको समझेंगे, ठीक है। देखो सोल्यूशन, सबसे पहले हम लेंगे in triangle A P D, कौन सा triangle, in triangle A P D by P T, P T का मतलब पाइथागोरस थ्योरम, तो ये हो जाएगा हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। क्लियर है बेटा अच्छे से, आप समझना इसके बाद। ए पी डी यानी ये वाला ट्रायंगल, इसके हिसाब से हाइपोटेनस क्या होगा, 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड यानी कि ए डी, तो ये हो जाएगा ए डी का square is equal to base क्या होगा, बेस होगा आपका पी डी, लिख लो पी डी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर क्या होगा ए पी, तो लिख लो ए पी का स्क्वायर। क्लियर है बेटा अच्छे से, इसके बाद समझना। ये हो जाएगा ए डी का square is equal to P D को आप क्या लिख सकते हो, पी डी को क्या लिख सकते हो, P C plus C D लिख सकते हो ना, लिख लो P C plus C D का होल स्क्वायर और प्लस ए पी का होल स्क्वायर, ए पी का स्क्वायर। क्लियर है, इसके बाद समझो ये हो जाएगा A D square is equal to P C plus C D का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा पी सी का स्क्वायर प्लस सी डी का square plus two into P C into C D और प्लस ए पी का स्क्वायर। क्लियर है बेटा? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? बात है तो बताओ। ओके बेटा, आप समझना, ये पी सी स्क्वायर और ए पी स्क्वायर को आप एक साथ लिख लो। एक साथ लिखने का फ़ायदा क्या होगा ये आपको पता चल जाएगा अभी। A D square is equal to P C square plus A P square, इसको आप एक साथ लिखोगे, बचा क्या आपका? सी डी स्क्वायर बचा है, ठीक है, सी डी स्क्वायर बचा है, और plus two into P C into C D बचा है। क्लियर है? समझना बेटा, समझते चलना। अब क्वेश्चन आपका बहुत आसान हो गया है। P C square plus A P square, इसकी जगह पे आप क्या पुट कर सकते हो? देखो मैं बता रहा हूँ क्या पुट कर सकते हो। अगर हम ले लें ट्रायंगल ए पी सी, कौन सा ट्रायंगल? ए पी सी, और इसमें अप्लाई कर दें पी टी, पी टी मतलब पाइथागोरस थ्योरम, तो देखो क्या मिलेगा। पाइथागोरस थ्योरम का सिंपल सा स्टेटमेंट है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर होता है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के, ठीक है। हाइपोटेनस क्या है यहाँ पे? ए सी है, तो ये हो जाएगा ए सी का square is equal to base यहाँ पे क्या दिया है? पी सी दिया है, तो ये हो जाएगा पी सी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर क्या दिया है? ए पी दिया है, तो ये हो जाएगा ए पी का स्क्वायर। क्लियर है बेटा अच्छे से? अब देखो P C square plus A P square, इसकी जगह पर क्या पुट कर सकते हैं हम? ए सी स्क्वायर, और कुछ यही चीज़ यहाँ पे भी मौजूद है, P C square plus A P square, तो इसकी जगह पर क्या पुट करेंगे हम? ये वाला ए सी स्क्वायर, इसको चाहे आप इक्वेशन वन कह दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए डी का square is equal to P C square plus A P square की जगह क्या पुट करेंगे? ए सी स्क्वायर। क्लियर है ना बेटा अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बता दो। ओके बेटा, अच्छा अब इसके बाद समझना बेटा, ठीक है। ये आपका सी डी स्क्वायर है, ठीक है ना। अच्छा अब इसके बाद समझना, इसके बाद क्या होता है, इन दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है, सी डी स्क्वायर और plus two into P C into C D. क्या इन दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है? पहले ये बताओ तुम। बिल्कुल आ रहा है, सी डी कॉमन आ रहा है ना, सी डी आपको कॉमन दिख भी रहा होगा, ठीक है ना बेटा। अच्छा सी डी आपने कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा ब्रैकेट के, यहाँ तो सी डी बचेगा, लिख लिया सी डी आपने, इंटू यहाँ पे टू पी सी बचेगा, टू इंटू पी सी आपने लिख लिया।
अब दे समझना, ए बी सी आपका एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है, ये आपको पता होनी चाहिए, मैंने इसी एक्सरसाइज में आपको कई बार बताया है कि जब हम नॉन इक्वल साइड पे आपका एल्टीट्यूड ड्रॉप करते हैं तो वो एल्टीट्यूड क्या करता है, इस नॉन इक्वल साइड को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है। यानी मैं कह सकता हूं कि अगर ए बी सी एक right angle, sorry A B C आपका एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें ए बी और ए सी बराबर है, तो ए पी क्या करेगा, बी सी को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा, यानी बी पी और पी सी बराबर होंगे, ठीक है। और इसी सेम चीज़ को मैं लिख सकता हूँ कि बी सी क्या हो सकता है, बी सी क्या हो जाएगा, बी पी प्लस पी सी, यही तो होगा ना बी सी। अरे भैया बी सी को हम क्या लिख सकते हैं, बी पी प्लस पी सी। अब क्योंकि बी पी और पी सी बराबर हैं तो B C is equal to हो जाएगा, बी पी की जगह भी हम सी पी रख दें या पी सी रख दें तो पी सी प्लस पी सी, और B C is equal to क्या हो जाएगा, टू पी सी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टू पी सी लिखा हुआ है ना, तो टू पी सी की जगह पे हम क्या पुट कर सकते हैं, बी सी पुट कर सकते हैं, इक्वेशन टू लिख के, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा ए डी का square is equal to A C का square plus C D into C D plus two P C की जगह क्या पुट कर सकते हैं, बी सी पुट कर सकते हैं। क्लियर है बेटा अच्छे से। अब देखो C D plus B C, C D plus B C क्या हो जाएगा मिलके, बी डी नहीं हो जाएगा, समझ में आ रहा है कि नहीं। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका ए डी का square is equal to A C का square plus C D into C D plus B C, C D और प्लस बी सी मिलके क्या हो जाएगा, बी डी हो जाएगा। और यही चीज़ आपको क्वेश्चन में प्रूफ करनी थी। यहाँ पे B D into C D लिखा है, मैंने C D into B D लिख दिया है, आगे पीछे करके उस, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके बेटा स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.